अबस्कार दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है दोस्तों आज का ये वीडियो है ये हम बनाने वाले हैं टू कलर प्रिंट बट इसमें एक प्रॉब्लम है जो कि आज मैं आप सबसे डिसकस करना चाहता हूं वो सारी चीजे आप देखिएगा तभी आपको थोड़ा सा ग करने पड़ती है अब देखिए दोस्तों कस्टमर का डिमांड है उनका ये है बॉमबे वाले यार यह इन्हें प्रिंट करना है बट आप देख सकते हैं इनका जो ये बॉमबे वाले यार का इन्होंने अलफ़बेट सेलेक है बहुत ही थिन लाइन में यानि ये जो ब्लैक क अब ही मैं साइड में आपको एक्चुल इसका फोटो भी दिखाता हूं यहां पे एक रेड कलर का भी यहां पे न्यू स्कूल करके यहां पे उन्होंने दिया है बट वह आपको यहां पे निप देख सकते हैं अब इसमें सबसे बड़ा प्राब्लम यह है कि यह ब्लैक कलर क के टी-शेट है और बहुत ही ठिन लाइन में हमें प्रिंट करना है तो इस मामले में हमें क्या करना चाहिए क्योंकि अगर हम सेम प्रोसिजर लेके आते हैं तो इसमें क्या होगा कि यह जो प्रिंट है हो सकता है कि दो चार वाशिंग के बाद यह निकल जाए क्योंकि यहाँ पे यह आप देख सकते हैं बहुत ही पतली लाइन है अब इसे हम कैसे प्रिंट करेंगे वो मैं अभी आपको बताता हूँ दोस्तों सबसे पहला जो हमारा स्टेप होगा वो होगा कि हम यह क्रोमो लाइन फिल्म है इसे हम यूज करेंगे ताकि जो की हमारा जो यह बॉंबे वाले यार का जो बॉर्डर लाइन है जो कस्टमर ने हमें दिया है प्रिंट करने के लिए उस पे एक लेयर एक अच्छी वहां पर ठिकनेश आयागा जिसकी वजय से क्या होगा इंक टिपोजेट जादा होगा और उसकी जो स्ट्रेंथ होगी कपड़े को जो पकड़ने की स्ट्रेंथ हो वो जादा होगी जिसकी वजय से वह बहुत आसानी से निकलेगा नहीं तो दोस्तो देखिए ये हमारा फ्रेम रेडी हो चुका है अभी आपको मैं दिखा रहा हूं देखिए अभी क्रोमॉलाइन फ्लीम से ओपन किया है आप इसकी बारिकिया देखिए एकदम प्रॉपर शार्पनेस से ये पूरा मैटर है वो ओपन हुआ है इसमें एक फायदा ये होगा कि प्रॉपर इंग डिपोजिट होगा हमने अभी ये जो क्रोमॉलाइन फिल्म लिया है ये 25 mm की है यानि जब ये प्रिंट होगा इसके क्रोमॉलाइन फिल्म कैसे हमें यूज करनी है कैसे हमें एक्सपोस करना है तो कमेंट में आप जरूर मुझे बताईए तो फिर जो नेक्स्ट वीडियो है मैं इसी के उपर बनाऊंगा कि क्रोमॉलाइन फिल्म को कैसे लगाया जाता है दोस्तो हम तयार हैं प्रिंटिंग करने के लिए चलिए प्रिंटिंग करके देख लेते हैं कि हमें रिजल्ट कैसा मिलता है दोस्तो अभी यहां पर मैं अकेले ही शूटिंग कर रहा हूं तो फिर मोबाइल पकड़ने के लिए कोई है नहीं तो जस्ट मैं आपको प्रिंट करके, एक स्टेप बाई स्टेप करके फिर मैं आपको दिखाऊंगा। कि इसे हम चेक कर लेते हैं.. इसका एक मैं स्क्रीन शॉट भी लूँगा दोस्तो और आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से एक लेयर बनी है इसके उपर। दिखिए इसमें आपको एक हाइट दिखाई दे रही होगी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो 25 माइक्रोन का हमने फिल्म लगाई थी उसका हमें कुछ इफेक्ट मिला है या नहीं और गैरेंटीड उसका इफेक्ट हमें मिला है दोस्तों यह हमारा एक कलर है अभी हम इस पर सेकेंड कलर भी करके देखेंगे ऐसे दिखा देता हूँ आपको तो यह जो नया स्वरी सेकेंड जो हमारा कलर है उसे भी हमने कर लिया है यह रिखिए तो दोस्तों यह जो बॉम्बे वाले यार है यह जो टीशर्ट बना रह koşर एं्का बताना चाहूंगा कि इनका म्यूजिक ऐलबम लान्ज करते हैं यह-दस टीशर्षिट्त करते वीडियो बनाते हैं यूटूब में मैं उनके कुछ वीडियो भी आपको यहां पर शेयर कर दूँगा उनका लिंक शेयर कर दूँगा तो उनके यह टी-शर्ट्स है तो अभी इनका new music का launch होने वाला है जिसकी वज़े से इन्होंने टी-शर्ट्स बनाया है और फिर यह टी- के वीडियो बस इतना ही था इस वीडियो के रिलेटेट कुछ भी कमेंट्स होंगे तो आप जरूर मुझे बताइए और कोई अगर special request है वीडियो की तो आभी कमेंट में बताइएगा उसके उपर वीडियो बनाने की मैं पूरी कोशिश करूँगा मिलते हैं फिर एक नए व